नमस्कार। ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ काली मिर्ची हल्दी वाला दूध। अब देखिए, दूध है ना, वैसे भी बच्चे हो या बड़े, काफ़ी कम लोग उसे पीना पसंद करते हैं। सभी को ऐसा है कि चाय पिए, कॉफ़ी पिए, पर हम सभी को अंदर से पता होता है कि दूध हमारी सेहत के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो मैंने सोचा कि हल्दी वाला दूध तो वैसे भी पिया नहीं जाता है, और सर्दियों के लिए ख़ास करके अगर आप ये काली मिर्च हल्दी वाला दूध बनाएंगे ना तो आपके शरीर को भी आराम मिलेगा, सर्दी ज़ुकाम भी बहुत ही कम होगा। तो चलिए बनाते हैं। उसके लिए मैंने गैस को ऑन कर लिया है। एक इस तरह से कढ़ाई रख दी है, आप कोई बर्तन भी रख सकते हैं, कोई भी। इसमें हमें डाल देना है दूध। तो यहाँ पर मैंने एक लीटर दूध का इस्तेमाल किया और दूध आप कोई भी ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि जो मतलब फुल क्रीम दूध या ऐसे कुछ भी नहीं, जो आपके घर पे अवेलेबल है वो लीजिए। एक बार इसे इस तरह से चला लें और इसे उबाल आने तक आपको पकाना है। ये दूध बनाना बहुत ही आसान है और पीने में काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पर देखिए दूध में अच्छा उबाल आ गया है, तो इसे मिक्स कर लेना है इस तरह से। इस तरह से मिक्स करने के बाद अब इसके अंदर सबसे पहले मैं डाल रही हूँ काली मिर्ची का पाउडर। देखिए तुरंत भी आप साबुत काली मिर्ची को कूट कर डाल सकते हैं या पाउडर डालिए। तो मैंने एक चम्मच जितना काली मिर्ची का पाउडर और आधी चम्मच जितना हल्दी पाउडर डाल दिया है। अब इसे हमें तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए पकाना है ताकि अंदर तक सभी चीज़ों का स्वाद चला जाए दूध के अंदर। यहाँ पर देखिए अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ चीनी। तो मैंने इसके अंदर ना सिर्फ एक चम्मच चीनी डाली है। अगर आप नहीं चाहते चीनी डालना तो नहीं भी डाल सकते हैं, क्योंकि चीनी से ना इस तरह से हल्का सा मिठास आ जाएगी तो काफ़ी अच्छा लगता है। पर नहीं डालना चाहते या ज़्यादा डालना चाहते तो भी डाल सकते हैं। इसे टोटल आपको पाँच से छः मिनट के लिए पकाना है। बीच बीच में मिक्स भी करते रहिएगा और इसे अच्छे से पकाइएगा। और सच बता रही हूँ, जैसे जैसे ये पकता जाएगा ना, इसमें से इतनी बढ़िया खुशबू आएगी ना, आपके घर में पूरे में फैल जाएगी। जो इतनी बढ़िया खुशबू थी ना, मैंने भी पहली बार ही बनाया था, तो सोचा वीडियो भी आपके साथ शेयर कर लूँ ताकि आप भी इसे बनाएं। यहाँ पर पाँच से छः मिनट हो गए और दूध अच्छे से पक गया है और इसे हम छान कर ही पियेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्लास में इस तरह से छान लीजिए और गर्मा गर्म इसे पीजिए। सच बता रही हूँ, ये बहुत ही टेस्टी भी लगता है। ऐसा नहीं है कि काली मिर्ची का तीखापन आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसे ट्राई कीजिएगा, सर्दी ज़ुकाम भी नहीं होगा, सर्दियों के लिए भी खास है और दूध भी इस बहाने आप पियेंगे। तो ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं आपको रेसिपी कैसी लगे। अच्छी लगे इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.